जय श्री राम मित्रों, dictation स्टार्ट। अभियोजन का मामला संक्षेप में यह है कि ग्राम रामपुरा थाना राजगढ़ निवासी रोहित तंवर ने दिनांक सत्रह बारह दो हज़ार सत्रह को बीस पैंतालीस बजे पुलिस थाना राजगढ़ में उपस्थित होकर इस आशय की रिपोर्ट दर्ज कराई कि उसकी लड़की राधाबाई की शादी ग्राम काजरी निवासी गोपाल पिता बिरदीलाल से हुई थी, जिसका झगड़ा काजरी वालों से चल रहा है। इसी रंजिश को लेकर आज सुबह आठ बजे वह परिवार सहित घर पर था। उसी समय काजरी वाले उसके रिश्तेदार बिरदीलाल कौमा धन्नालाल और पन्नालाल आए और उसके खेत में काटकर रखी मक्का की फसल का ओगा में आग लगाने लगे। उन्होंने आग लगाने से मना किया तो गंदी डैश गंदी गालियां देकर बाले अपनी लड़की का झगड़ा क्यों नहीं तोड़ रहा है कॉमा लकड़ी से मारपीट करने लगे और मक्का के ओगा में आग लगा दी विराम। इतने में काजरी वालों के रिश्तेदार सोहन कौमा मोहन ग्राम राजगढ़ वाले भी आ गए। उन्होंने भी फरियादी व उसके परिवार वालों के साथ मारपीट की विराम। आरोपीगण ने फरियादी कौमा उसकी पत्नी कौमा उसकी दोनों लड़कियां और दोनों लड़कों के साथ भी लकड़ी से मारपीट की। इन सभी को चोटें आई हैं विराम। आरोपीगण धमकी देकर बोल रहे थे कि लड़की का झगड़ा नहीं तोड़ा तो अभी तो इतना नुकसान किया है, अब की बार तेरा पूरा घर जला डालेंगे और रिपोर्ट थाने में की तो जान से ख़त्म कर डालेंगे विराम। फरियादी की मक्का की फसल का पूरा ओग जल गया कौमा घटना खुमान सिंह कौमा रघुराम ने देखी है विराम। फिर चेंज। उक्त सूचना के आधार पर घटना की रिपोर्ट प्रदर्श पी डैश तीन थाना भोजपुर में दर्ज की गई, जिस पर से थाना भोजपुर में अपराध क्रमांक एक सौ सात ओब्लिक दो हज़ार बाईस अंतर्गत धारा दो सौ चौरानवे कौमा तीन सौ तेईस ओब्लिक चौंतीस कौमा पाँच सौ छः भाग डैश दो कौमा तीन सौ चौरासी कौमा भारतीय दंड संहिता कौमा अठारह सौ साठ में प्रथम सूचना रिपोर्ट की कायमी कर विवेचना में साक्षियों के कथन उनके कहे अनुसार लेखबद्ध किए गए कौमा घटनास्थल का नक्शा मौका एवं नुकसानी पंचनामा बनाया गया कौमा आरोपीगण को गिरफ्तार किया गया व बाद अनुसंधान आरोपीगण के विरुद्ध अभियोग पत्र न्यायिक मजिस्ट्रेट प्रथम श्रेणी रानपुर रानपुर के न्यायालय में पेश किया गया कौमा जिस पर से आपराधिक प्रकरण क्रमांक एक सौ बत्तीस ओब्लिक दो हज़ार बीस पंजीबद्ध किया गया व इस प्रकरण में पारित आदेश दिनांक बारह आठ दो हज़ार बीस द्वारा प्रकरण उपार्पित किया जाने पर प्रकरण इस न्यायालय में दिनांक सत्ताईस बारह दो हज़ार बीस को प्राप्त हुआ। विराम। पैरा चेंज। आरोपी बिरधीलाल कौमा शिव प्रकाश एवं रामनारायण के विरुद्ध धारा दो सौ चौरानवे कॉमा तीन सौ तेईस कॉमा चार सौ पैंतीस सहपठित धारा चौंतीस कॉमा एक सौ सैंतालीस कॉमा तीन सौ तेईस ओब्लिक एक सौ उनचास कोष्टक पाँच शीर्ष कोष्टक एवं धारा पाँच सौ छः भाग डैश दो भारतीय दंड संहिता कॉमा 1860 एवं आरोपी मुकेश कॉमा पन्नालाल एवं मनोज के विरुद्ध धारा एक सौ सैंतालीस कॉमा तीन सौ तेईस ओब्लिक एक सौ उनचास कोष्टक पाँच शीर्ष कोष्टक एवं धारा पाँच सौ छः भाग डैश दो भारतीय दंड संहिता कोमा 1860 के अधीन दंडनीय अपराधों के आरोप पत्र सुनाए एवं समझाए जाने पर आरोपीगण ने आरोप अस्वीकार किया और विचारण चाहा। विराम। स्टॉप। धन्यवाद।